एलो दोस्तों हाई तो कैसे है आप तो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ दो बेहनों की कहानी दो बेहने थी एक का नाम रूची और दूसरे का अरूची दोनों हमेशा लड़ा करते थे रूची को प्यार पसंद था और अरूची को लड़ना रूची हमेशा कुछ अच्छा काम करने जाए तो अरूची उसमें टांग अडाती थी रूची होशियार और महनती और अरूची होशियार पर आलसी तो आपको यह नहीं लगता कि रूची और अरूची की तरह हमारे अंदर भी दो लक्षने मोजूद है जब हमें जल्दी उठना हो तो हमें अरूची आजाती है इसलिए हम जल्दी नहीं उठ पाते कभी सोचा है कि क्यो हम जल्दी नहीं उठते कोई काम करते करते हमें उस काम के प्रती अरूची आजाती है और हम उस काम को छोड़ देते हैं तो क्या करना चाहिए अपने आप से जीतने के लिए, गर हम अपने आप से जीत गए तो हम चाहे वो कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें बस इतना करना है कि कौन घड़ी में कौन सा काम करते वक्त हमारे अंदर क्या आता है, रूची या अरूची यह हमें पता लगाना पड़ेगा तो केसे पता लगाए तो सबसे पहले यह सोचो कि हम अपने बारे में कितना जानते हैं और हमें अपने बारे में जानने से पहले यह चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो जल्दी से लाइक, शेर, एंड, सब्सक्राइब करके बेल आइकर को दबा दीजिए ताके हम आप तक जल्दी पहुँच सके तो हम अपने आपको कितना जानते हैं सबसे पहले हम पूरी नीन ले अपने सोने के समय के अनुसार अपना वक्त अजेस करके सुबस जल्दी उठने की कोशिश करे तो हम सुबस जल्दी केसे उठ सकते हैं रात को सोने से पहले कुछ ऐसा सोचिए ये काम में सुबस उठके पहले करूंगा जो आपको पसंद हो तो सुबस जल्दी उठने के लिए एक मोटिवेशन बन जाता है और आपका सबकंसेस माइन आपको उस काम को करने के लिए जल्दी उठा देता है